सभी को गुड इवनिंग। आज जो बेसिकली क्लास का टाइटल आपने देखा होगा, दो तीन मुद्दे हैं जिनको डिस्कशन करना है। पहला तो ये कि हिंदी में जो निबंध आप लिखते हैं, ऐसे आप लिखते हैं, इसमें मैक्सिमम कितने नंबर तक स्कोर कर सकते हैं। दूसरा रहेगा कि आरपीएससी हिंदी में जो निबंध होता है उसमें कौन सा पैटर्न फॉलो कर रही है, इससे समझ में आएगा कि कुछ टॉपिक निकालने में आसानी हो जाएगी। तीसरा, टॉपिक्स की लिस्ट आपको मैं बताने वाला हूँ। घूम फिर के सात टॉपिक होंगे जिसमें से एक ऐसे आपको परीक्षा में मिल जाएगा। और एक जो मुद्दा होगा वो अंतिम रूप से होगा अपना कि निबंध लिखें क्या, शुरुआत कैसे करें, मेन बॉडी में क्या क्या लिखें, मेन बॉडी में सब टॉपिक कैसे करें, सब टाइटल डालें या फिर एक फ्लो में लिखें, क्या कोई कहानी से भी शुरुआत कर सकते हैं, क्या chart, flow chart, diagram, pie chart कैसे बनाएं। कई सारे तीन चार मुद्दे हैं जिनको वन बाई वन करके डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना कि हिंदी में ट्वेंटी मार्क्स, बीस नंबर का निबंध आपके आता है। बीस नंबर का इंपॉर्टेंस आप लोगों को पता होगा, बहुत एक क्रूशियल भूमिका में होता है निबंध। सत्तर परसेंट तक बच्चे ऐसे हैं जो डायरेक्ट परीक्षा में जाके निबंध लिखते हैं, क्योंकि एक दिमाग में पहले से एक अपने दिमाग में छवि होती है कि निबंध तो लिख ही लेंगे, फिर परीक्षा में लिखते हैं डायरेक्ट, फिर छः सात आठ, छः पाँच छः सात तक नंबर आते हैं। और जो केवल थोड़ा सा अभ्यास करते हैं वो बारह पंद्रह चौदह तक नंबर लेके आते हैं। यस, पंद्रह नंबर भी देखे गए हैं, कई सारी कॉपी जैसी इसमें पंद्रह पंद्रह नंबर भी बीस में से आए हैं। और थोड़ा सा इसमें एफर्ट लगाना है कि आप अगर एक वीक दो दो घंटे दे देते हैं निबंध को, तो वो आपके फिर ड्रास्टिकली सात से आठ नंबर तक हाइक कर देगा इस पेपर में। सबसे पहले दो हज़ार तेरह, मैं आपको ये बता दूं, दो हज़ार तेरह में टॉपिक मिलते थे पाँच। ये कौन कौन से टॉपिक है इसमें? पहला है पर्यावरण संरक्षण और जनचेतना, इन्वायरमेंट का है। दूसरा है सूचना का अधिकार, आरटीआई, उपयोगिता व सार्थकता। तीसरा टॉपिक है महिला उत्पीड़न, सामाजिक और विधिक पक्ष इसका कौन कौन सा है। राजस्थान के पर्यटन विकास में लोक आस्था के केंद्रों की भूमिका, रोल, भूमिका में भू यहाँ पे बढ़ाएगा। भूमंडलीकरण के दौर में हिंदी की भूमिका, हिंदी का क्या रोल है, ठीक। तो पैटर्न बाद में देखते, पहले आप इसको देखें कि हाँ ये पांच आए हुए हैं, एक इन्वायरमेंट पे आया हुआ है, एक लो वाला है, एक सोशियोलॉजी का है, एक राजस्थान का और एक हिंदी का है। फिर आगे बढ़ते हैं, दो हज़ार सोलह में फिर दो टॉपिक मिले। पहला टॉपिक है भारतीय खेल परिदृश्य दशा एवं दिशा, ये स्पोर्ट्स या योगा से आ गया। और दूसरा कन्या भ्रूण हत्या, ये वापस सोशियोलॉजी से आ गया। अगला 2016 में एक स्पेशल मेंस और लगा था, आपको शायद ध्यान होगा। टॉपिक है जनसंचार माध्यम और हिंदी, वापस हिंदी का आया है, उधर पहले भी हिंदी का है। और भारत की वर्तमान विदेश नीति, ये आईआर से आया हुआ है। 2018 के तीन टॉपिक हैं, अब तीन तीन टॉपिक आने लग गए। 2018 में तीन टॉपिक मिलेंगे, कोई एक निबंध लिखना है 2021 में भी और अभी भी ऐसा ही होगा। राजस्थान में पर्यटन विकास के नए आयाम, ये राजस्थान का है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और समाज, भारतीय न्यायपालिका की सक्रियता, उपादेयता एवं न्यायपालिका संभावनाएं, क्या क्या जुडिशियल टॉपिक से है, उपादेयता क्या है, सक्रियता की संभावना के पॉलिटिक्स से वापस। फिर 2021 में वापस राजस्थान का सांस्कृतिक गौरव, सोशल मीडिया बनाम निजता और प्राथमिक शिक्षा में मातृभाषा का प्रयोग, दशा और दिशा। ये तो आपके अभी तक की लिस्ट है जो आपको मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। ये तो चलो लिस्ट हुई, इस लिस्ट से आपको एक चीज़ समझ में आती होगी, आरपीएससी एक पैटर्न को फॉलो कर रहा है। 2023 की मैं बात करूं या आगे भी आपको मेंस देंगे उसकी बात करूं, तो इस साल के लिए जो महत्वपूर्ण जो निबंध होंगे उनको सात कैटेगरीज में डिवाइड कर लेते हैं। अभी अपन दो बातों पर आ गए, एक तो आपको टारगेट रखना है पंद्रह नंबर तक का, और ये आराम से, मतलब ऐसा कोई पंद्रह नंबर तो बहुत ठीक ठीक से ही नंबर है, आप इससे आगे का सोचते हैं सौ सोलह सत्रह तक का, तो वो थोड़ा सा हार्ड नट टू क्रैक होगा। पर पंद्रह नंबर तो आप अगर थोड़ा सा ऐसे को मैनेज कर लेते हैं निबंध को तो नंबर आ जाते हैं। हालांकि आरएस मेंस में कई सारी चीज़ें, कई फैक्टर्स और भी महत्वपूर्ण हो जाते हैं, पर अपन अच्छी कंडीशन मान के चल रहे हैं। सात टॉपिक्स हैं जिनसे निबंध आने की पूरी पूरी संभावना रहती है, और इसमें से एक तो आपको मिल ही जाएगा। कैटेगरीज बना लेते हैं। देखो सिलेबस में जो टॉपिक्स हैं अपने सब्जेक्ट हैं उनसे निबंध पूछ लेता आपको। जैसे अगर पीछे से चले तो पॉलिटी आपके सिलेबस में है तो पॉलिटी से क्वेश्चन आ रहा है, आईआर से ऐसे पूछ रहा है, लॉ से पूछ रहा है, स्पोर्ट्स योगा से पूछ रहा है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से ऐसे पूछ सकता है, एथिक्स से अभी तक कोई नहीं पूछा गया है, ज्योग्राफी से नहीं पूछ रहा है। पहले पेपर की बात करें तो सोशियोलॉजी से पूछ रहा है बार बार और इकोनॉमिक्स से पूछ रहा है।
इन्वायरमेंट और इकोनॉमिक्स से पूछे जा रहे हैं, और हिस्ट्री और कल्चर वाले सेगमेंट से भी पूछा जा सकता है। कुल मिला के जो आपके सिलेबस में जो बिंदु मेंशन किए हुए हैं उनसे से कुछ इंपॉर्टेंट जो बिंदु वहाँ से पूछा जा रहा है। सात टॉपिक्स की, सात सब्जेक्ट्स की बात करूँ तो इसमें सबसे पहली कैटेगरी राजस्थान होगी। मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ तीन में से एक टॉपिक आपको राजस्थान का मिल जाए, तीन में से एक। तो राजस्थान की बात करें तो राजस्थान को ऐसे समझ सकते हैं कि राजस्थान में अगर कोई आपसे पूछेगा, निबंध लिखना आएगा, तो वो मुख्य रूप से तीन टाइटल्स को आप समझ सकते हैं। पहला हो सकता है राजस्थान का सांस्कृतिक गौरव, इसका मतलब राजस्थान की हिस्ट्री और जो कल्चर वाला सेगमेंट है वहाँ से पूछा जाने की संभावना है। तीन ही टॉपिक्स बनेंगे जिससे राजस्थान से ऐसे आएगा। एक है राजस्थान का आर्ट एंड कल्चर अर्थात सांस्कृतिक विरासत। दूसरा हो सकता है राजस्थान का पर्यटन। हालांकि ये दोनों टॉपिक हैं, ये एसोसिएटेड हैं, इनको आप एक साथ एसोसिएट करके लिख सकते हैं। तीसरा जो टॉपिक होगा वो होगा राजस्थान का एनर्जी रिसोर्सेस, राजस्थान में ऊर्जा संसाधन संभावना है। तीन टॉपिक राजस्थान का सांस्कृतिक विरासत, क्या लिखना है, कैसे लिखना है, ये दूसरे पार्ट में बात करेंगे, अभी आप इतना समझे। और अगर ठीक से आप लोगों को इससे फ़ायदा होगा तो फिर एक सीरीज भी चला लेंगे कि अगर आपको हिस्टोरिकल ऐसे आता तो कैसे लिखना चाहिए, फिलोसफिकल ऐसे आता तो कैसे लिख सकते हैं, पर्यटन पे आता तो कैसे लिख सकते हैं, कौन से fact chart, flow chart, pie chart, diagram use कर सकते हैं, कौन से कोटेशन यूज कर सकते हैं। दूसरा पर्यटन, ऊर्जा, ऊर्जा में स्पेशली सौर ऊर्जा है, पवन ऊर्जा है, इसको लेकर आ सकता है। एक कैटेगरी हो गई राजस्थान की। इन तीनों की जो तीन टॉपिक यहाँ पे लिखे हुए हैं, इन तीनों को लिखने के लिए आपको एक पैटर्न फॉलो करना होगा। राजस्थान का जब ऐसे लिखेंगे तो उसकी बात थोड़ी देर बाद में करेंगे, या फिर किसी और सेशन में इसकी बात करेंगे कि असल में कैसे कैसे लिखना है। दूसरी एक जो कैटेगरी है वो है साइंस की, science and technology. Science and technology से अगर आपसे कुछ पूछे तो अंतरिक्ष पर पूछ सकता है या संचार प्रौद्योगिकी। पहला संचार प्रौद्योगिकी, अब संचार जो प्रौद्योगिकी है इसमें आप दो चीज़ों को और शामिल कर सकते हैं। एक आप शामिल कर लेंगे मीडिया को। मीडिया में आप social media, print media, digital media, इसको शामिल कर सकते हैं। और मीडिया का रोल क्या है वो भी इससे एसोसिएट कर लेंगे। लोकतंत्र की मजबूती में मीडिया की भूमिका स्पष्ट करें। तो एक टॉपिक यहाँ आप समझ सकते हैं मीडिया वाला। तो आप संचार प्रौद्योगिकी में क्या-क्या पढ़ेंगे? सोशल, इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया, ये मीडिया का आ सकता है ऐसा ही। तो यहाँ पे प्रौद्योगिकी मीडिया। एक अगर टॉपिक यहाँ पे आए तो स्पेस टेक्नोलॉजी, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, डिफेंस का पूछने की संभावना थोड़ा सा कम है। हालांकि जो टेक्नोलॉजी के जब ऐसे लिखेंगे तो उसका एक पैटर्न होगा, उसको फॉलो करते हुए चलेंगे तो आपकी दिक्कत आएगी नहीं। अगर इतने टॉपिक आप मैनेज कर लेते हैं तो इसको कर लेते ठीक से। टेक्नोलॉजी में एक आ सकता है जो नवीन तकनीक है। नवीन तकनीक में बहुत सारे मुद्दे चल रहे हैं, जैसे एक एआई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, एक बिग डेटा है, क्लाउड कंप्यूटिंग है, रोबोटिक्स है। आपको शायद पता होगा चैट जीपीटी ने धूम मचा रखी है, ठीक है। तो मान के चलें कि इम्पोर्टेंट तो है कि नवीन तक उभरती हुई नवीन तकनीक और चुनौतियाँ, ऐसा कोई मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे कोई ऐसे का टाइटल हो सकता है, तो वो तो बहुत आसानी से लिख सकते हैं। उभरती हुई नवीन जो तकनीक है उसमें आप ये सारी सारी तकनीक, बिटकॉइन है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है, तो आप इनको आराम से मैनेज कर सकते हैं। हालांकि इस पर कभी बाद में डिस्कस करेंगे, सेशन चलाएंगे पूरा अच्छे से अगर समय ठीक रहा तो। तो ये नवीन तकनीक है सारी की सारी और इनकी चुनौतियाँ। तो एक ऐसे का टाइटल क्या हो सकता है? हाँ, ये न्यू टेक्नोलॉजी, नवीन तकनीक एंड चैलेंजेज, ये आप लिखेंगे, इसको अपना एक टाइटल बनाएंगे। और इसी से एक एसोसिएटेड मुद्दा हो सकता है वो डिजिटल इंडिया या फिर इंटरनेट के बारे में कुछ इस प्रकार का सवाल, तो आप डिजिटल इंडिया मिशन, ऐसा एज सच कोई बर्निंग मुद्दा नहीं है, पर वो मैनेज हो जाएगा, इससे आप मैनेज कर सकते हैं आराम से। एक अगर लिखना चाहो तो डिजिटल इंडिया आप तैयार कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी में ये वाले ऐसे बच्चों के दिमाग में एक सवाल आएगा, सर टॉपिक तो बहुत सारे बता दिए। नहीं, बहुत सारे नहीं है ये। मीडिया का एक पैटर्न होगा, डिफेंस का, स्पेस और डिफेंस का एक पैटर्न होगा, और बाकी सारों का एक पैटर्न होगा। तो आपको स्लाइटली कुछ चीज़ें तैयार कर लेनी है, कुछ कोटेशन जो विज्ञान और प्रौद्योगिकी की कुछ कोटेशन, फैक्ट शीट आगे बात करेंगे उस पर, अभी मैं विस्तार से इस पर कर नहीं रहा हूँ, केवल टॉपिक की बात कर रहे हैं। अगला टॉपिक उठाते हैं पॉलिटिकल साइंस से, राजनीति विज्ञान। तो कैटेगरी नंबर थर्ड में आगे लिख लेता हूँ, कैटेगरी नंबर तीन, तीन में पॉलिटी प्लस आईआर। पॉलिटी में जो सबसे बर्निंग रहता है हमेशा वो न्यायपालिका, ठीक है। एक इलेक्शन वाला मुद्दा, चुनाव। अब इसमें क्या सवाल आएंगे अभी बात करते हैं। चुनाव, कुछ बर्निंग अगर इश्यू उठाए तो यूसीसी, एक समान नागरिक संहिता, भारतीय विदेश नीति को लेकर अगर सवाल पूछे तो एक विदेश नीति। फिर आपके एक सवाल आएगा, सर विदेश नीति तो बहुत वाइड है, कैसे? नहीं, विदेश नीति का एक पैटर्न है, कोई आपको देशों के साथ संबंध नहीं लिखने कि फ्रांस के साथ ये संबंध चल रहा है, रूस के साथ ये संबंध चल रहा है, इसका एक पैटर्न है, कैसे लिखते हैं उस पर बाद में बात करेंगे। अभी आपने क्या सीखा, पॉलिटी और आईआर से न्यायपालिका और इलेक्शन, ये दो तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर पेपर थर्ड की मैं बात करूं तो पेपर थर्ड जब आप पढ़ें तो इन दोनों टॉपिक्स को भी तैयार करके जाएं। कौन कौन से को? पॉलिटी में न्यायपालिका, न्यायपालिका में क्या आ सकता है? न्यायिक सुधार सबसे बड़ा मुद्दा, और दूसरा कुछ टर्मिनोलॉजीज जैसे न्यायिक सक्रियता, जनहित याचिका। तो अभी न्यायपालिका में कैटेगरी लिख रहा हूं, न्यायपालिका पर ऐसे आता तो जनहित याचिका से आ सकता है, न्यायिक सक्रियता, न्यायिक अति सक्रियता, न्यायिक जवाबदेहिता, न्यायिक सुधार, न्यायिक नवाचार। बहुत अच्छा निबंध इस पे लिखा जा सकता है, न्यायपालिका पर आता था। चुनाव में एक मुद्दा जो चर्चा में वो है इलेक्शन रिफॉर्म्स तो है ही है, पर साथ में एक देश एक चुनाव, तो इन पर लिखने के लिए बहुत सारा कंटेंट अपने पास में होता है, बहुत एक सिस्टमेटिक ऐसे लिखा जा सकता है। ये हो गया पॉलिटी और आईआर का, तीसरी कैटेगरी आपकी समझ में आ गई। चौथी कैटेगरी ले लेते हैं पर्यावरण की। चौथी कैटेगरी पर्यावरण, इसमें ले दे के एक ही बनेगा पर्यावरण संरक्षण। बहुत इंटरेस्टिंग ऐसे इस पे लिखा जा सकता है पर्यावरण संरक्षण को लेकर। लिखने के भी कई सारे तरीके हैं, पर पर्यावरण संरक्षण एक टॉपिक है जो पूछता। ओजोन का मुद्दा अब इतना चर्चा में है नहीं देखो, इसलिए वो थोड़ा सा आउटडेटेड टॉपिक है। पर फिर भी अगर पर्यावरण का कोई भी टॉपिक कैसे आता है तो उस पर अगर हम बात करते हैं तो फिर आप लिखने के लायक हो जाएंगे उसको कैसे लिखते हैं। पांचवा जो अपना मुद्दा रहेगा कैटेगरी का वो रहेगा अर्थव्यवस्था या इकोनॉमिक्स लिखता हूँ। इकोनॉमिक्स में एक हमेशा सदाबहार टॉपिक है वो है एग्रीकल्चर, कृषि, और दूसरा मैं यहाँ पे बेरोजगारी भी लिख देता हूँ, गरीबी बेरोजगारी। गरीबी बेरोजगारी अब इतना चर्चा में रहता नहीं है, तो यहाँ पे अपन लिख सकते हैं हेल्थ एंड एजुकेशन, हालांकि उसकी कैटेगरी सोशलॉजी में करेंगे। इकोनॉमिक्स में एक मुद्दा है वो है कृषि। अब कृषि अगर आता है तो फिर कृषि में क्या आ सकता है ये भी तो समान है। यहाँ पे कृषि का उत्पादन, उत्पादकता, कृषि में नवाचार, कृषि में तकनीक का प्रयोग, जो लोन वेवर्स हैं, किसानों की ऋण माफी है, इसको लेकर आ सकता है। भूमंडलीकरण या ग्लोबलाइजेशन का एग्रीकल्चर पर क्या इम्पेक्ट पड़ रहा है। कुल मिला के टॉपिक वो घूम फिर के उधर ही रहेगा और वो रहेगा कृषि। ये कैटेगरी हो गई पाँच। छठी कैटेगरी है वो एक यूनिक कैटेगरी है, वो है सोशियोलॉजी, समाजशास्त्र। तो नंबर सिक्स समाजशास्त्र। इसमें विमेन ले सकते हैं, इसमें टॉपिक लिखेंगे हेल्थ, शिक्षा, एडुकेशन, स्वास्थ्य, और एक ले सकते हैं महिला।
और अंतिम कैटेगरी कौन सी है? सातवीं, सातवीं लो और करंट। तो अंतिम कैटेगरी नंबर सेवन लिखते हैं यहाँ पे, लो प्लस करंट। लो में अपने जो सिलेबस में लिखा हुआ है वो सूचना का अधिकार लिखा हुआ है, साइबर क्राइम लिखा हुआ है, आरटीआई लिखा हुआ है, महिलाओं के, बच्चों के, वृद्धों के संबंधित लो लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे एक जो सबसे इम्पोर्टेंट मुद्दा है वो है साइबर क्राइम, साइबर अपराध, साइबर अपराध, साइबर क्राइम आ सकता है, क्योंकि आपको पता है कि एक पूछा गया था इसमें उसने लीगल एस्पेक्ट पूछे और एक रिपीटेड है पर ठीक है, एक आरटीआई ले सकते हैं। एज सच बहुत इंपॉर्टेंट रहा नहीं है आरटीआई का, इतना कुछ है नहीं, पर ठीक है, डिजिटल युग और आरटीआई पूछ सकता है। करंट में मुद्दे परीक्षा से ठीक दो तीन महीने, दो एक महीने पहले से कुछ अगर मुद्दे, तीन महीने पहले से अगर कोई ऐसा पिछले छः महीने का कोई ऐसा मुद्दा आपको लगता है जो निबंध लिखने लायक हो, वो ऐसे तो बहुत सारे मुद्दे चर्चा में रहते हैं, उससे सवाल बनने की संभावना रहती है। कुल मिला के सेवन कैटेगरी हैं और इनका एक फिक्स पैटर्न है जो फॉलो होता है, उसको ध्यान रखना है। एक पार्ट अपना कवर हो गया, वो है कि निबंध में टॉपिक कौन-कौन से काम के हैं। अब जिन स्टूडेंट्स को ये ही पूछना था केवल कि ये कौन-कौन से टॉपिक काम के हैं, तो उनकी तो क्लास हो गई। मुद्दा सबसे इम्पोर्टेंट ये बचता है कि निबंध लिखें कैसे। हालांकि मेरी ऐसी इच्छा है कि एक क्लास में ये सब कुछ बताना संभव है ही नहीं, ना बताया जा सकता। तो अलग-अलग निबंध की कैटेगरी कि अगर इकोनॉमिक्स का आता तो ये ये चीज़ें आप मेंशन कर सकते हैं, कल्चर का आता तो ये ये चीज़ें, लॉ का आता तो ये चीज़ें, स्पोर्ट्स योगा का आता तो ये चीज़ें। बहरहाल एक जनरल कैटेगरी है जिसको डिस्कशन करते हैं कि अच्छा निबंध लिखें कैसे। अब अच्छे के कोई पैरामीटर नहीं होते हैं, अच्छा कुछ भी हो सकता है, पर एक जनरलाइज फॉर्मेट में अगर आपको निबंध लिखना है तो आप कैसे लिखेंगे। तो कोई भी एक्स वाई जेड एक टॉपिक लेते हैं, कोई भी टॉपिक।
दस मिनट केवल बात करेंगे कि इसका फॉर्मेट ये होना चाहिए, फिर अलग अलग को अलग अलग कैटेगरी से लिखेंगे। सबसे पहला आता है, अगर कैटेगरी करें तो सबसे पहले आता है कोई भी ऐसे लिखते हैं उसका इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन के बाद में हाँ एक चीज़ आप और ध्यान रखेंगे, जब भी तीन टॉपिक दिए हुए हैं उनमें से जो टॉपिक की कैटेगरी आप सेलेक्ट करते हैं उसको यहाँ पे अच्छे से मेंशन करनी है। यहाँ कई बार क्या होता है, इतना जल्दी होता है हिंदी इंग्लिश का पेपर कि समय का अभाव होता है, टॉपिक अपने दिमाग में तो सेट कर लिया और उसको डायरेक्ट लिखना शुरू कर देते हैं, उसकी हेडिंग वहाँ पे लिखते ही नहीं है कि मैं किस पे निबंध लिख रहा हूँ या लिख रही हूँ। समझ में आ गई क्या बात? तो एग्जामिनर को सहूलियत तो दें थोड़ी सी कि वो आधा पैराग्राफ पढ़े तब समझ में आए कि आप साइबर क्राइम पे ऐसे लिख रहे हैं। तो तीन टॉपिक होंगे, उनमें से जो टॉपिक आप लिख रहे हैं उसको यहाँ पे शीर्षक में डाल दें उसको कि मैं ये टॉपिक या ये कैटेगरी में अभी शुरू करूँगा। बात समझ में आ गई? उसके बाद में एक निबंध के तीन पार्ट बेसिकली हो सकते हैं। एक उसका इंट्रोडक्टरी पार्ट है, दूसरा उसका मेन बॉडी है और तीसरा उसका है निष्कर्ष, कंक्लूजन। अंतिम भाग लिख देता हूँ मैं, निष्कर्ष, अंतिम पार्ट, अंतिम भाग, ठीक है। तीन पार्ट हैं बेसिकली। एक लास्ट में एक चीज़ और डिस्कशन करेंगे, क्या एक्स्ट्रा कर दें कि आपको दो नंबर एक्स्ट्रा मिल जाए या एक नंबर तो एटलीस्ट मिल ही जाए, उसके भी कुछ की पॉइंट अपन बात करने वाले हैं। इंट्रोडक्शन का जो पार्ट है किसी भी निबंध का, ये एग्जामिनर को आपका ऐसे पढ़ने के लिए मजबूर करेगा कि मुझे ये पढ़ लेना चाहिए, मैं पढ़ूं इसको। बॉडी वाला जो पार्ट है, इस बॉडी वाले पार्ट के कई सारे भाग बनाने हैं। मैं तो ये कहूँगा कि आप इसके तीन पार्ट बनाइए मेन बॉडी के, और अंतिम जो भाग है इसके दो पार्ट बनाइए। समझ में आ गई बात है? एक सवाल आपके दिमाग में हो रहेगा कि टाइटल लगा के ऐसे लिखें कि मतलब हेडिंग डाल डाल के ऐसे लिखें या नहीं लिखें। देखो इस बार किसी एक दोस्त ने मुझे अपनी कॉपी भेजी, उन्होंने टाइटल डाले हुए थे निबंध के कि कारण, परिणाम, प्रभाव, विशेषता, फिर लिख रखा था पॉइंट में। उनके चौदह नंबर थे, थर्टीन, तेरह नंबर उनके आए हुए थे। अब ये कोई ज़रूरी नहीं कि आप जनरली ऐसा बोला जाता है यूपीएससी में, यूपीएससी में 250 मार्क कर 250 नंबर का ऐसे एक बड़ा रोल होता है। वहाँ ये बोला जाता है कि आप ज़्यादा हेडिंग से बचें, पैराग्राफ में ऐसे लिखें, पर आरपीएससी में ऐसा कुछ नहीं है आप पॉइंट में लिखेंगे तो भी आपके पॉइंट का मतलब सारे पॉइंट नहीं, हेडिंग्स लगा लगा के लिखें तो अच्छे नंबर आते हैं। इस पे बात कर लेंगे कि क्या लिखना चाहिए। तो इंट्रोडक्शन वाले पार्ट को दो भागों में आपको डिवाइड कर लेना है। पहला, कोई स्पेशल इंट्रोडक्शन आप अगर देना चाहें उसका तो दे सकते हैं। स्पेशल इंट्रोडक्शन में क्या क्या डाल सकते हैं, कोई फैक्ट डाल सकते हैं, जैसे कोई अनएम्प्लॉयमेंट गरीबी पर आया तो हाल ही में फला रिपोर्ट के अकॉर्डिंग भारत में ये रेशियो है और विदेश में ये रेशियो, इस प्रकार का। फैक्ट के अलावा आप कोई हिस्टोरिकल ऐतिहासिक कोई अगर आप प्रसंग लेना चाहें तो वहाँ से भी अपने निबंध की शुरुआत कर सकते हैं। जैसे महिला का कोई ऐसे आता तो आपको कोई कहानी याद आ रही है, कोई प्रसंग याद आ रहा है, उससे भी आप, पर ज़्यादा बड़ा नहीं, दो तीन लाइन का हो सकता है, तो आप कोई फैक्ट से इसकी शुरुआत कर सकते हैं, कोई स्टोरी से शुरुआत कर सकते हैं। एक बहुत अच्छा शुरू करने का तरीका है, कोई कोटेशन आप लिख दें, कोई दोहा आपको आ रहा है वो उटपटांग टाइप का नहीं हो और बिल्कुल उससे रेलेवेंट हो, मिलता जुलता हो, तो आप कोई दोहा लिख सकते हैं, कोई कोट लिख सकते हैं, तो आप कोटेशन से भी शुरुआत कर सकते हैं कि ऐसे में कोटेशन भी आप लिख सकते हैं। एक तरीका और है पर वो यूनिक भी है, रिस्की भी है, उसको लगा सकते हैं। जैसे पर्यावरण पे, पर्यावरण प्रदूषण पे कोई निबंध आपसे पूछे तो आप एक काल्पनिक कहानी बना सकते हैं कि भाई बड़ा सा डाइनिंग टेबल है, घर वाले बैठे हुए हैं, सारी सुख सुविधाएं उस रूम में दिखाई दे रही है, सारे घर वाले चिंतित हैं, बच्चा स्कूल जाने वाला है, सारे घर वाले तनाव में बैठे हुए हैं, बच्चे का स्कूल बैग तैयार कर रखा है। चिंता इस बात की है कि आज बच्चा स्कूल जाएगा तो ऑक्सीजन का किट खत्म हो गया, किट नहीं है घर पे। तो ये कहानी आपको काल्पनिक लग सकती है, पर जिस प्रकार से वायु का प्रदूषण हो रहा है, इन्वायरमेंट का डिग्रेडेशन हो रहा है, वो दिन दूर नहीं होगा जब वायु इतनी प्रदूषित हो चुकी होगी कि घर से निकलते समय आपको हमेशा ऑक्सीजन किट अपने साथ रखना पड़ेगा। तो ये आप, ये थोड़ा रिस्की तो है, पर ये तीन चार लाइन में ऐसे शुरुआत कर दिया तो आपका एक मतलब वो यूनिक मेथड हो गया जो बहुत कम लोग ही यूज़ करेंगे इसको। ठीक है, दूसरा लिख सकते हैं।
एक एडवर्टीजमेंट दिखाते हैं आजकल टीवी पे कि जो पोलर बियर होता है, ध्रुवीय भालू होता है, उसको ऐसे वाइट पेंट करके उसमें डांस करवाते हैं, उसको ऐसा एक आ रहा है। और वो असल में जो ऐड होता है किसका दिखा रहे हैं, वो वो दिखा रहे हैं ये अपना सफ़ेदी का कलर का। तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं कि टीवी पे ऐसा ऐसा आया हुआ है, उसमें एक पोलर बियर को आर्टिफिशियल रूप से उसको आइस दिखाई जा रही है ताकि वो डांस कर सके, खुश रह सके। तो वो दिन दूर थोड़ी है कि जिस प्रकार से ग्लेशियर मेल्ट कर रहे, पिघल रहे, वो दिन दूर नहीं होगा जब आर्टिफिशियल रूप से कई चीज़ें करके इनको ज़िंदा रखा जाएगा। फिर आप अपने ऐसे की शुरुआत कर सकते हैं। बात समझ में आ गई? तो ये तरीके तो बहुत अच्छे हैं, पर ये थोड़े रिस्की होते हैं, लिख सकते हैं। रिस्की एक सेंस में होते हैं कि अगर आपने उस कहानी को लंबा खींच दिया तो फिर वो आपके ऐसे के तारतम्यता तोड़ देगी। ठीक, ये तीन चीज़ें बेसिकली, या फिर वो एक शॉर्ट स्टोरी कहानी आप लिख सकते हैं। बात समझ में आ गया? इंट्रोडक्शन में जो सेकंड जो पार्ट होगा, दूसरा जो पार्ट होता है इंट्रोडक्शन का, वो है तो इन तीनों से मिलता जुलता ही कि आप फैक्ट लिखें, प्रसंग लिखें, कोई कोटेशन लिखें, कहानी लिखें। पर आप दूसरा पार्ट ये कि वहाँ पे आप ऐसे भूमिका हेडिंग, हालांकि ये बिल्कुल गलत है कि आप इंट्रोडक्शन का हेडिंग डाल के इंट्रोडक्शन नहीं लिखेंगे, इंट्रोडक्शन लिखेंगे तो सही, पर यह भी देखा गया कि इस बार एक कॉपी में साढ़े बारह नंबर थे, उन्होंने इसे भूमिका हेडिंग लगा के फिर ऐसे लिख रखा था। तो भाई कोई यूनिवर्सल मेथड तो नहीं है इसका, पर फिर भी मैं कहूँगा कि आप इससे दूसरे मेथड से इंट्रोडक्शन वाले दूसरा जो पार्ट बताया इससे आप बच जाएं, केवल इससे शुरुआत करें। ये जो आपको लिखा हुआ है इंट्रोडक्शन तो लिखना है पर नाम नहीं लिखना वहाँ के कि इंट्रोडक्शन से डायरेक्ट शुरू कर देना है। अब आते हैं मेन बॉडी वाले पार्ट पे। अब इसमें भी कुछ पाँच सात आपको मैं कहानी बता सकता हूँ, कुछ कोटेशन बता सकते हैं अलग अलग ऐसे पे जो कैटेगरी अपने डिवाइड करी, पर अभी वो ज़्यादा क्लास लंबी हो जाएगी। अब बात करते हैं मेन बॉडी पे। मेन बॉडी बहुत इंटरेस्टिंग है। मेन बॉडी के आप तीन पार्ट कर सकते हैं। तो मैं मेन बॉडी को अगले वाले पेज पे लेता हूँ कि मेन बॉडी में क्या लिख सकते हैं। मेन बॉडी, मेन बॉडी के आपको तीन भाग बनाने हैं और कम से कम ध्यान रखें कि अगर आपको निबंध लिखने के लिए तीन पेज मिलते हैं तो कम से कम डेढ़ पेज, डेढ़ से पौने दो पेज तक आप क्या लिखेंगे, बॉडी वाला पोर्शन लिखेंगे। इसमें जैसे ही आपने इंट्रोडक्शन लिखा, लेट्स सी, यहाँ से आपने अपना कॉपी का पेज है, थोड़ा ये भी देख सकते हैं, ये अपनी कॉपी का पेज है।
ऐसे ऐसे आपके पेजेज होंगे। तो ये तो आपको पता होगा कि जो शुरुआत करनी है वो हमेशा यहाँ से करनी है, यहाँ से थोड़ा सा मार्जिन छोड़ के। फिर आपने इंट्रोडक्शन इतना लिख दिया, ये इंट्रोडक्शन आपका हो गया पूरा। कितना लिखें, लगभग आधा पैराग्राफ, मतलब पाँच छः लाइन तक, सात लाइन आठ लाइन तक आप इंट्रोडक्शन लिख सकते हैं। फिर यहाँ आपका लेट सी पूरा हो गया आपका ये पूरा, तो यहाँ से आपको शुरुआत करनी है, तो या, यहाँ से शुरुआत करें, करनी होगी यहाँ से। बात समझ में आ गई ना? तो फिर आपकी कॉपी बहुत सिस्टमेटिक ऑर्डर में दिखेगी। इसका मतलब जब भी पैराग्राफ आता है तो पैराग्राफ को आप यहाँ से यहाँ से ये इतना मार्जिन हमेशा छोड़ें ताकि एग्जामिनर को सहूलियत समझ में आ जाए कि आपने यहाँ से शुरू किया है। अब देखिए मेन बॉडी वाला जो पोर्शन है इसमें सबसे पहले आप शुरुआत करेंगे तो शुरुआत की चार से पाँच लाइन, इन चार से पाँच लाइन्स में आप क्या लिख के आएंगे, पर्टिकुलर जो एसे है इसको डिफाइन कर देना आपको कि जैसे पर्यावरण प्रदूषण है, महिला सशक्तिकरण है, साइबर क्राइम है, नवीन तकनीक है, एग्रीकल्चर है। इसका मतलब जो पर्टिकुलर आपको जो टर्मिनोलॉजी है जिस पे आप ऐसे लिख रहे हैं उसका डिफाइन करना है उस चार से पाँच लाइन में। डिफाइन इंट्रोडक्शन में नहीं करना, याद रखेंगे आप। तो डिफाइन आपको मेन बॉडी वाले पोर्शन में करना है कि आपको जैसे पूछता है कि साइबर क्राइम, तो साइबर क्राइम क्या है, या मान लो एक देश एक चुनाव, तो वहाँ पे आपने इंट्रोडक्शन में तो लिख दिया कि हाल ही में नीति आयोग या फिर लॉ कमीशन की रिपोर्ट ने बताया है कि अगर देश में एक साथ सारे चुनाव होते हैं तो इससे इतना इकोनॉमिक बर्डन है वो कम हो जाएगा और साथ में इतने प्रशासनिक अधिकारी हैं वो बड़ी एफिशिएंसी से काम कर सकते हैं और देश की जीडीपी में पॉइंट इतना परसेंट का ग्रोथ हो सकता है, वो लेक नहीं करेगा, इतने सारे रिसोर्सेस अपन बचा सकते हैं। ये तो आपने इंट्रोडक्शन में लिख दिया रिपोर्ट के साथ में। अब एक देश एक चुनाव है क्या, उसको चार से पांच लाइन में आपको डिफाइन करके आना है। ठीक, मैंने टॉपिक नहीं लिया क्योंकि मैं जनरल ऐसे बता रहा हूँ आपको कि जनरलाइज ऐसे कैसे लिख सकते हैं। टॉपिक लेंगे तो फिर टॉपिक का बता सकते हैं। तो चार से पांच लाइन में उसको परिभाषित करना है कि असल में है क्या जो टॉपिक परिभाषित, कहाँ पे, मेन बॉडी वाले पोर्शन में। सेकंड जो पार्ट आप होगा इस पे चार से पांच लाइन लिख के फिर लगभग दो डेढ़ डेढ़ पैरा डेढ़ तक पेज आप लिख रहे हैं तो इसमें ये पोर्शन पूरा का पूरा ये वाला आएगा, जिसको आप कई तरीके से लिख सकते हैं। और इसके लिखने के भी लगभग तीन तरीके हैं अगर आप ऐसा कोई ऐसे लिख सक लिख रहे हैं तो।
तीनों तरीके मैं डिस्कस कर देता हूँ कि आप मेन बॉडी अगर लिख रहे हैं तो मेन बॉडी में कोई ऐसे लिखते टाइम डायमेंशन कैसे चूज करें। ये डायमेंशन तीन प्रकार के होंगे जिसको आगे डिस्कस कर लेते हैं आगे वाले लाइन पे। तीन डायमेंशन, ये तीनों डायमेंशन जो है वो तीनों एक साथ नहीं लगेंगे, पर तीनों डायमेंशन लगभग हर एक जो निबंध होता उसमें फिट हो जाएंगे। ये बात समझ में आ गई। पहला डायमेंशन है, आप इतिहास से शुरू करें, इतिहास ले, उसके बाद में मिडाइवल, मतलब ये प्राचीन इतिहास से ले ले, फिर मिडाइवल से आ जाए, फिर मॉडर्न पे आ जाए, और फिर कंटेम्प्रेरी समकालीन क्या चल रहा उसका यहाँ तक पहुंचे आप। बात समझ में आ गया कि मतलब अगर एजुकेशन सिस्टम पर कोई निबंध आपसे पूछे तो आप प्राचीन भारत में शिक्षा व्यवस्था की क्या स्थिति थी, मध्यकाल में आते आते क्या हुआ, आधुनिक भारत में अंग्रेजी शिक्षा कैसे आई, क्या कॉन्सिक्वेंसेस हुए, क्या करेक्टरिस्टिक्स थे, और फिर वर्तमान समय में शिक्षा का क्या स्तर है, शिक्षा के लिए नई कमिटीज़ क्या बनी हुई हैं, नई शिक्षा नीति को लेकर क्या क्या बात है। तो एक तरीका तो हो गया ये। अब दूसरा जो डायमेंशन है वो होता है जो सारे सिलेबस के जो सब्जेक्ट है आपके, सामाजिक पक्ष क्या है, आर्थिक पक्ष क्या है, राजनीतिक पक्ष क्या है, धार्मिक पक्ष क्या है, क्षेत्रीय पक्ष क्या है, तकनीकी पक्ष क्या है, स्थानीय पक्ष क्या है, अंतर्राष्ट्रीय इसका पक्ष क्या है, भौगोलिक इसका पक्ष क्या है। इसका मतलब अगला है जो विषय स्पेसिफिक होता है, सब्जेक्ट्स में लिख रहा हूँ, सब्जेक्ट स्पेसिफिक। जैसे कोई इन्वायरमेंटल ऐसे आप लिख रहे हैं मान लो, और ये एक्सपेक्ट वहाँ पे, हालांकि ऐसे टू ऐसे वेरी करेगा पर सारे ऐसे इसमें फिट हो जाएंगे, ठीक है। मान लो महिला उत्पीड़न का कोई ऐसे आता है तो फिर आप महिला उत्पीड़न के अब कुछ पक्ष लिख रहे हैं तो वहाँ पे आप सामाजिक पक्ष लिख देंगे, आर्थिक पक्ष क्या क्या हो सकते हैं, राजनीतिक पक्ष क्या क्या हो सकते हैं, धार्मिक पक्ष क्या क्या हो सकते हैं इसके, भौगोलिक पक्ष कौन से हैं, क्षेत्रीय पक्ष कौन से हैं जिसको स्थानीय बोलते हैं, अंतर्राष्ट्रीय पक्ष कौन से हैं, कुछ संस्थागत पक्ष कौन से हो सकते हैं, कानूनी पक्ष कौन से हो सकते हैं, संवैधानिक पक्ष कौन से हो सकते हैं, योजनागत पक्ष कौन से हो सकते हैं, एथिकल नैतिक पक्ष कौन कौन से हो सकते हैं, तकनीकी पक्ष कौन से हो सकते हैं, ऐतिहासिक पक्ष कौन से हो सकते हैं।
समझ में आ गया? इसका मतलब ये कई बार मैंने क्लासेस में बताया भी है आपको कि जब भी कोई डायमेंशन आपको सोचना है तो सारे विषय के नाम आप सोचें, उन डायमेंशंस पे लिखें। और तीसरा भी एक अच्छा तरीका है कि मान लो पर्यावरण प्रदूषण पे कोई ऐसे आता है, निबंध आता है इन्वायरमेंट पे, एक तरीका और है वो डायमेंशन लिख सकते हैं। सबसे पहले कारण, प्रभाव, समाधान, एक ये तरीका है। और उससे पहले करेक्टरिस्टिक्स, विशेषताएं। समझ में आ गया? इसके कारण क्या है, प्रभाव क्या है और फिर समाधान क्या है। समाधान भी अलग-अलग, ठीक है। सोसाइटी के स्तर पर क्या समाधान हो सकते हैं, देश के स्तर पर क्या समाधान हो सकते हैं, इंटरनेशनल लेवल पर क्या समाधान हो सकते हैं, संस्थागत क्या समाधान हो सकते हैं, योजनागत क्या समाधान हो सकते हैं। बहरहाल तीन एस्पेक्ट हैं जिसमें सारे ऐसे फिट हो जाएंगे। जैसे साइबर क्राइम का आया तो वो इसमें फिट बैठेगा, इकोनॉमिक्स कैसे आया, एग्रीकल्चर संबंधित आया तो इसमें फिट बैठ सकता है, हेल्थ है, एडुकेशन है, वुमेन एम्पावरमेंट है, वो इसमें फिट बैठ सकते हैं। आपका निबंध लिखने का एक स्टाइल बदल जाएगा अगर आप इस पैटर्न को फॉलो करते हैं तब। ध्यान रहे पैटर्न एक ही फॉलो करना आपको। आप मुझे कोई भी ऐसे का अगर कोई आप मुझे सब्जेक्ट देते हैं, मैं आपको आराम से बता दूंगा कि ये फॉर्मेट इसमें फिट बैठेगा। और आपके पास शब्द तो हैं, आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं, आपने लंबे टाइम तक पढ़ा है, उनको व्यवस्थित करना होता है। आपके पास इतना पर्याप्त ज्ञान है कि आप उसे एक बहुत अच्छा सिस्टमेटिक ऑर्गेनाइज फॉर्म में निबंध लिख सकते हैं। ज़रूरत किस चीज़ की है, उसको व्यवस्थित करने की। चलिए पीछे आते हैं। तो ये आपका मेन बॉडी का पार्ट हो गया। और इस थर्ड जो पार्ट मैंने क्यों बनाया, इसमें इसको एग्जामिनर को लगे भी नहीं, इसी को थोड़ा समराइज वे में लिखना, दो तीन लाइन, ताकि आपके जो निष्कर्ष है, नीचे निष्कर्ष निकले वाले, इसकी भूमिका तैयार हो जाए। कंक्लूजन लिख रहे हैं इसकी। समझ में आ गया क्या? बहरहाल ये नहीं समझ में आता तो भी छोड़ दो, चलो मान लिया। मेरा समझाने का मुद्दा ये था कि तारतम्यता बनी रहे, कारण के बाद सीधा आप निष्कर्ष पे नहीं पहुंच जाएं। तो वो तीन लाइन ऐसी होती हैं जो कनेक्टिंग लाइन होती हैं, बात करेंगे उस पर कौन सी कनेक्टिंग लाइन आप यूज कर सकते हैं, उन कनेक्टिंग लाइन को यूज करके आप फिर निष्कर्ष पे आ सकते हैं। ठीक, अब देखिए इंट्रोडक्शन हो गया, बॉडी वाला पार्ट हो गया, इसके तीन भाग हैं। अब अंतिम भाग, अंतिम भाग, अंतिम भाग के दो भाग क्यों बनाए अभी समझ में आएगा। तो अंतिम पार्ट, लास्ट पार्ट, और लास्ट पार्ट का जो लास्ट भाग है उसके कितने पार्ट बना लिए, दो। एक होता वे फॉरवर्ड, आगे की राह, आगे क्या करना चाहिए, आगे की राह, वे फॉरवर्ड।
और दूसरा होता है अंतिम निष्कर्ष की लाइन, अंतिम पंक्तियाँ। वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ के बाद आपको नंबर देता है वो, और इंट्रोडक्शन इसलिए इंपॉर्टेंट है कि वहाँ से आपका ऐसे पढ़ना शुरू करता है। नंबर यहीं आके मिलते हैं आपको। वे फॉरवर्ड में आपको हमेशा कुछ पॉजिटिव बातें दिखानी है। मान लो कोई साइबर क्राइम वर्तमान की चुनौती आ गया, आपने लिखी है चुनौतियाँ, और कुछ बेनिफिट्स भी तो होते हैं टेक्नोलॉजी के, वो भले ही आपने उस एक्सपेक्टिव से नहीं पूछा है, फिर भी आपको लिख के आना है। यस, क्या क्या एफर्ट आप कर सकते हैं, इसके परिणाम सुखद होंगे, वो आगे की राह होती है। वे फॉरवर्ड मतलब पॉजिटिव माइंड सेट आपको रखना है, और निष्कर्ष की अंतिम लाइन खत्म हो जाती है। एक और इंटरेस्टिंग मैं आपको बात बताता हूँ, एक लाइन बहुत प्रसिद्ध है, शिक्षा वह शेरनी का दूध है जो जितना पिएगा उतना ही दाड़ेगा। ये मान लो ऐसे पूछ लिया आपको, हालांकि इसमें थोड़ा रिस्क है, पर आपके दिमाग की क्षमता, तो क्या केवल शिक्षा ही एकमात्र ऐसा शेरनी का दूध है क्या जिसको पी के आदमी दाड़ता है? भाई और भी तो कई सारे तरीके हो सकते हैं। मैंने बिल्कुल नहीं पढ़ाई करी है, पर मैं इतना अच्छा धावक हूँ कि पूरे विश्व में मेरा नाम गूंजता आज, और मुझे कहीं नहीं लिखना आता है। बहुत सारे खिलाड़ी, इसमें सचिन तेंदुलकर भी हैं, शिक्षा का दूध उन्होंने कोई ज़्यादा खास पिया नहीं, उसके बावजूद भी वो बहुत दहाड़ते हैं। उनकी दहाड़ एक आईएएस से बड़ी दहाड़ है। समझ में आ गई बात? दूसरा एग्जाम्पल, कई सारे एंटरप्रेन्योर ऐसे हैं, उद्योगपति, जिनको एप्पल भी लिखना नहीं आता ढंग से, एजुकेशन का ई भी नहीं पता, फिर भी उनकी दहाड़ से आधा विश्व गूंजता है। कुछ ऐसे पॉलिटिशियंस हुए हैं, राजनीतिज्ञ, जो बहुत कम पढ़े लिखे हैं, पर उनकी दहाड़ से पूरा विश्व गूंजता है। मतलब केवल शिक्षा ही वो शेरनी का दूध नहीं जो जितना पी लेगा उतना ही दहाड़ देगा। और भी बहुत सारे तरीके हैं दहाड़ने के, वो और तरीके रिस्की हैं, पर आप लिखेंगे इससे एक चीज़ एग्जामिनर को समझ में आती है कि इसके पास टैलेंट है, सोचने की क्षमता है, वो अलग अलग डायमेंशन में आदमी सोच लेता है। समझ में आ गई क्या बात ये? इसलिए डायमेंशन सोचने की लाइन कुछ एक दो लाइन की, हाँ ये तो है ही, पर इसके साथ में ये भी हो सकता है, तब थोड़ा लगता है कि यार इसका माइंड का डाइवर्सिफिकेशन है। रिस्क हर चीज़ में है, ठीक। मैं ये बार बार रिस्क का नाम क्यों ले रहा हूँ? हो सकता है एग्जामिनर को बात पसंद आपकी कम आए थोड़ी सी, पर वो तो फिर अब सारी की सारी चीज़ें निर्भर करती है आपके लक पे। ये आपका कंक्लूजन हो गया।
निबंध लिखने का तरीका तो मैंने आपको बता दिया कि ऐसे आप लिख सकते हैं। अब मान लो कोई मुझे कहे कि मैं लास्ट टाइम में एग्ज़ाम सेंटर के बाहर खड़ा हूँ और मुझे आप कोई चार सजेशन के पॉइंट बताओ कि जैसे मुझे मेरे एक नंबर बढ़ जाए, कि मुझे मेरा डीएसपी बनना तय है, मुझे एक नंबर बढ़ाना है और मैं एसडीएम बन जाऊँ, कि मुझे कोई ऐसा, और वो निबंध में ही बताना आपको, ऐसे में मुझे एक तरीका बताना है कि वो मुझे बताएं कि इससे मेरा एक नंबर बढ़ जाए। तो एक नंबर बढ़ाने का तरीका है वो क्या है, पहला पहला तरीका तो ये है कि आप सब टाइटल्स का यूज करें। सब टाइटल जानते हैं, सब टाइटल्स का यूज करें ऐसे में। तो मैं लिखता हूँ सब टाइटल्स, सब टाइटल्स। दूसरा तरीका ये कि आप चार्ट बहुत छोटा सा पांच लाइन में ही, छह लाइन मैक्सिमम, चार पांच लाइन में चार्ट बताता हूँ कैसे, या पाई चार्ट या डायग्राम या फ्लो चार्ट। मैं इतना जूम कर रहा हूँ कि आपको इनमें सब में अंतर पता है, नहीं पता तो भी एक क्लास बना के करेंगे। मान लो एग्रीकल्चर का कोई ऐसे आ गया और आपने उसमें इस प्रकार का एक सुंदर सा इंडिया का आपने मैप ड्रॉ कर दिया थोड़ा सा ही, और उसमें यह बता दिया कि मतलब एग्रीकल्चर में जो मतलब लोन वेविंग वाला है वो किस जगह पे कैसे है, कि भाई सब ज़्यादा लोन है वो कौन से किसानों ने ले रखा है, कौन किन्होंने कम ले रखा है। तो ऑब्वियस सी बात है कि जो इंडस्ट्रियल जो स्टेट है वहाँ पे कम होगा। ऐसे आपने अगर दिखा दिया और इसको एक बढ़िया से बॉक्स में से, समय नहीं होगा मुझे इस बात का अच्छे से पता है, क्योंकि आप जो चीज़ सोच रहे हैं वो मैंने पहले अनुभूत कर तो रखी है, मैंने, मुझे भी पता है कि मैंने कि भाई यहाँ समय का अभाव होता है, कहाँ समय है कहाँ नहीं है, कितना दिमाग सोच सकता है, मुझे सारा पता है। वो कोई ऐसे तो नहीं वो बिना कोई इम्प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ। एक तो ये कर सकते हैं, या या मान लो कोई ऐसे आता है कि एग्रीकल्चर प्रोडक्शन का कोई ऐसे आ गया, या एक नेशन वन इलेक्शन का आ गया, या यूसीसी का कोई आ गया, या चुनाव सुधार का आ गया, तो चुनाव सुधार में आप ऐसे चुनाव सुधारों का कोई क्रम बताने के लिए क्रम इस प्रकार का एक चार्ट बना सकते हैं, किसके साथ में कि भाई कौन सी कमेटी बनी और उन्होंने क्या क्या रिकमेंड किया। समझ में आ गया ना भाई। तारकुंडे समिति का नाम बता सकते हैं, इंद्रजीत खन्ना समिति का आप नाम बता सकते हैं। इसके अलावा प्रशासनिक सुधार आयोग ने क्या रिकमेंड रिकमेंड किया, संविधान समीक्षा वेंकटचलैया ने क्या इसके लिए रिकमेंड किया, या कोई कमेटी आप यहाँ पे बता सकते हैं। एक और।
एक आप इस प्रकार का कोई ऐसे बता सकते हैं, कोई जैसे वेल्थ मैक्सिमाइजेशन का आता है या वितरण असमानता गरीबी का आता है, तो यहाँ पे दिखा सकते हैं कि ये बना दिया, बाकी ये बच गया पूरा पूरा, और एक ऐसा बना दिया और इसमें ऐसे बना के और ऐसा बना दिया। यहाँ पे रहते हैं भारत के एक परसेंट लोग और उनके पास में प्रॉपर्टी कितनी है, नाइन्टी परसेंट, और यहाँ पे लोग कितने रहते हैं, नाइन्टी परसेंट, प्रॉपर्टी कितनी है, एक परसेंट। ये मुझे पता टेक्निकली सही नहीं बना रहा हूँ मैं, एग्जामिनर को इससे मतलब है ही नहीं कि आप टेक्निकली सही बना रहे गलत बना रहे। आपने ऐसे कुछ दो बना के उनमें डिफरेंस दिखा दिया। या कोई कल्चरल ऐसे आता है तो उसमें आप दिखा सकते हैं कि भाई एंशिएंट से लेके मिडाइवल फिर मॉडर्न तक का अपना कल्चर का डेवलपमेंट कितना हुआ। तो भाई कल्चर का डेवलपमेंट शुरू हुआ, शुरू हुआ, शुरू हुआ, यहाँ तक आया, यहाँ तक आया, यहाँ तक आया, टॉप पे आया, टॉप पे, टॉप पे, ऐसे चल रहा है। इसका मतलब यहाँ पे भाई एंशिएंट से शुरू हुआ, इधर मौर्य गुप्त में आते आते थोड़े चरमोत्कर्ष पर गया, फिर इधर मुगलों में गया और अब मॉडर्न इंडिया में चलता जा रहा है। समझ पा रहे हैं आप इसको? तो ये कल्चरल ऐसे आपने कल्चरल कोई निबंध आया उसको आप ऐसे लिख सकते हैं। तरीके तो बहुत सारे हैं, बीस बीस तरीके तो आपको मैं बता सकता हूँ जब पॉइंट की बात आती है, बस यूज करना है आपको उसको। बहरहाल अभी क्लास को समराइज़ करते हैं, और कोई बात रह गई ये मैंने आपको बता दिया सारा का सारा। एक अगर आप रेगुलर जुड़े रहना चाहते हैं तो एक तो हिंदी और इंग्लिश का जो ऐसे वाला करवाएंगे उसमें मेरा ऐसा है कि मैं कम से कम दस दिन तक निबंध में आपकी मास्टरी करवाऊँ, दस दिन तक पल्लवन में आपकी मास्टरी कराऊँ। तो एक कोई बैच चल रहा है हिंदी और इंग्लिश का पेपर फोर का, जैसे मेंस के भी बैचें चल रहे हैं, इसमें मैं सारे सब्जेक्ट खुद ही पढ़ाता हूँ। फिर भी आप लोग अगर किसी बैच में इंटरेस्टेड हैं तो नंबर दिए हुए हैं और INDIAN_EDUCATOR एप्लीकेशन है, इसको आप ले सकते हैं, इससे आपको रेगुलर अपडेट मिल जाएंगे। टेलीग्राम पे ये जो PDF है इसको आपको शेयर करवा देंगे। समझ में आ गई बात? इसके अलावा कोई सुझाव है, कोई क्वेरीज है या आपकी कोई डिमांड है कि हमें कुछ फ्री पढ़ाया जाना चाहिए। देखो ऐप में भी पढ़ाना पड़ता है, वो के बिना वही है काम थोड़ा चलना मुश्किल होता है। इसके अलावा भी कुछ फ्री चीज़ें भी चाहिए तो भी आपको यूट्यूब पे मिलती रहेंगी समय समय पर। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।